अलगी करण नी विवीद पद्धतियों जेवी के चाडवू, छडवू, उपणवू, गालवू, निक्षेपन, नितारण, आ बदी पद्धतियों आपने अभ्यास करिशूू। के बिकरमा मिठानू पाणी धरावतू बिकर छे, अने तेमा नीचे अने बर्नर वडे गरम करवा माव्या छे। तो आ प्रवरित्तिमा आपने पाणी अने मिठाने अलग करवा माटे बाश्पी भवन पद्धतिनो उप्यों करिये छे। बिकरमानू पाणी छे, नीचे गरमी आपपाथी पाणी दिमे दिमे वराड बनी अने उडी जाई छे। आ पाणी वराड बनी ने उडी जाई छे, ते क्रियाने बाश्पी भवन कहे छे। अने नीचे मिठू जे क्षार सरूपे पाणी मा रहलू छे, त्या आपने मेडवी शकिये छे। तो अलगी करणनी आ एक पद्धति छे, जेने क्यावा मावे छे बाश्पी भवन। अने आ बदा क्षार मा एक क्षार होई छे, अने ते चे मिठू। जियारे दरियाना पाणी ने छिछरा खाडामा बरवामा आवे छे, त्यारे एक खाडामा रहलू पाणी सुरिय प्रकाष्टनी गर्मीती दिमे-दिमे गरम थाई छे। गरम थतु पाणी छे ए दिमे-दिमे वराड सोरुप मा फेरवाई छे, अने ते प्रक्रियाने बाश्पी भवन ग्यावामा आवे छे। थोड़ाज दिवसोमा पाणीनु संपूर्ण बास्पी भवन थाई जाई छे, एटले के खाडामा बरेलू पाणी छे, ए सुरिय प्रकाष्टनी गर्मीने कारणे दिमे-दिमे बद्धूज पाणी बास्पी भवन नी पद्धती द्वारा उडी जाई छे, अने नीचे गन क्षारो रई जाई छे, अहीं आकरुतीमा तमे जोई शको छो के दर्याना पाणी माथी मीठू केवीरीते मिडवामा आवे छे, अवे आ जे मीठू मडिव छे, एटले के जे क्षारो वध्या छे, एने वद्धू सुद्ध करवामा आवे छे, अने पछी आपने जे खोराक माँ मीठू वापरिये छे, ते मीठू तेमाथी मेडवामा आवे छे, तो पाणीनी वराडनू तेना प्रवाही स्वरूप मा रुपांतर करवानी जे बिजी क्रिया छे, तेने गनी बवन कहे छे, पेला आपने बाश्पी बवन विशे वात करी, जेमा पाणीनी वराड बन अहीं आशुचे पाणी नी वराडनू प्रवाही स्वरूप मारू पांतर करू आने क्यावा मावे छे गनी बवन एटले एक बिजा करता उल्टी प्रक्रियाओ बाश्पी बवन अने गनी बवन अहीं तमें जोईशको चो बाश्पी बवन अने गनी करन एक किटली मा पाणी राकेलू छे तेने श्टव उपर गरम करियू छे एक पैन उपर बरफ ना टुकडा राक्या छे अने जे वराड छे ए बरफ ना टुकडानी नीचे त्या ढाकन उपर अडे छे अने त्या ठंडी पड़ी अने पाणी सोरूपे फेरवाई अने ते एक बिकरमा मले छे आपनने पाणी सोरूपे तो जेवी रिते पाणी ने गरम करवाती बाश्पी बवन तायचे तेवीज रिते पाणी नीजे वराड छे अने ठंडी पडवाती अने पाणी मेडवी शकायचे एल्लेके प प्रवाही स्वरूप मा फेरवी शकाई चे आने क्यवाई चे गनी बवन तो बास्पी बवन अने गनी बवन तो आरी ते आपने नितारण, गालण, बास्पी बवन अने गनी बवन जेवी पद्धति योदवारा मिठू, रेती अने पाणी ने अलग करी शकिये छिए हवे एक प्रवरुत्ती छे के बिकर मा थोड़ू पाणीलो अन्ने तेमा मीठू त्या सुधी ओगाळता जाओ ज्या सुधी मीठू ओगळवानू बंद न थाए हवे तेमा चमची वड़े मीठू ओगाळवानू चे ओगाळता जवानू ओगाळता जवानू क्या सुधी ओगाळवानू ज्या सुधी मीठू ओगाळवानू बंद न थाए आम तमने मीठा युक्त पाणीनू जे द्रावण मले चे एने संत्रूप्त द्रावण गेवाई चे शू केवाई चे मीठानू संत्रूप्त द्रावण अही तमे आकरूतिमा जोई शको चो के पाणीने मीठामा ओगाळवामा आवे चे सतत त्या सुधी ओगाळवामा आवे चे के ज्या सुधी मीठू ओगाळतू बंद न थाए एकला मीठानी वाद न थी बीजो कोईपन पदार्थ तमे लई शको चो खांडपन लई शको चो ज्या सुधी ओगालवानू बंद न थाए त्यां सुदी तमे ओगालो हवे जयारे बंद थेई जाई त्यारे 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 जे द्रावण मले छे ते द्रावणने संत्रूप्त द्रावण कहवामा आवे छे तो एनो अर्थ ए तयो के आपणे पाणी नो जे जत्तो लिदो छे त्यामा वदू मिठू ओगाली शकाई तेम हवे न थी तो हवे जे द्रावण मलिव छे ते द्रावण छे तेने संत्रूप्त द्रावण कहवामा आवे छे तो शुँ पाणी बद्दाज द्रव्य पदार्थोने समान मात्रामा ओगाली शके छे आपने एक गलास पाणी लिदो अए तो दाकला तरीके तेमा दस चमची मिठू ओगली शके छे तो खान पन शुँ दस चमची जोगली शके छे आ प्रश्ण नाचे तो चालो शोधी है शुँ करवानूँछे तो बेय प्यालालै बन्ने मा अड़दो कप पाणी लेवानूँछे एक प्यालामा एक चमची मिठू नाकी ते ओगली जाई त्या सुधी त्याने अला होगानूँछे અવે દ્રાવણ સંત્રુપ્ત થાય ત્યા સુદી મીઠુ આપણે દીમે દીમે તેમા ઉમેર્તા જવાનું છે અને પાણીમા કેટલી ચમ્ચી મીઠુ ઓગળ્યું તે બાજુના કોષ્ટકમા લખવાનું છે કે કેટલી ચમ્ચી આ પાણીની અંદર મીઠુ આપણે ઓગળી શક્યા હવે આજ પ્રવરુતીનું ખાણ્ડ વડે પુંદ્રા વર્તણ કરવાનું છે બીજુ જે ગલાસ ચે અમે કપ પાણી લિદુ છે તેમે આવે ખાણ્ડ ઓગાળ તા જવાનું છે આજ પ્રવરુતી ને પાણી મે દ્રાવ્ય ઓય તેવા પદારથો વડે કેટલીક પદધતીઓ ની આ પ્રક્રણમા ચરચા કરી ક કા માિં ટા તાંડંંહાંા tieા ખીેં કાાંંદ ટાાંા હ